हेलो स्टूडेंट्स, मैं Ashutosh Shukla और स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Ashu academy. तो इस चैनल के माध्यम से मैं आज आपको बहुत ही ज़्यादा आपके लिए इम्पॉर्टेंट वीडियो देने जा रहा हूं। ये वीडियो आपके लिए इतना इम्पॉर्टेंट है कि इसे पढ़कर आप आसानी से एग्ज़ाम में चार नंबर पा सकते हैं। हाँ, बहुत ही आसान है चार नंबर पाना क्योंकि टॉपिक ही बहुत ईजी है। ये टॉपिक है आपका मैच द फॉलोइंग, और मैच द फॉलोइंग बहुत ही आसान टॉपिक होता है। इसमें से आपको कुछ लिखना नहीं होता, लिखना नहीं होता इसका ये मतलब हुआ कि एग्ज़ाम में आपके सामने पूरा लिखा ही लिखा हुआ आता है, बस आपको उसको सही से अरेंज कर देना होता है। तो देखते हैं किस प्रकार से हम Matching word करते हैं। बहुत ही आसान तरीके बताएंगे आपको। सबसे ज़्यादा तो आपको इतना मैं बताऊं कि अगर आप Matching word कर रहे हैं तो आप बिल्कुल श्योर हो करके अपने आप को तभी मैच करिएगा, क्योंकि कभी-कभी कंफ्यूजन कुछ ज़्यादा दे देता है। ऐसे कुछ Matching word मैंने रखे हुए हैं ताकि आप उनकी प्रैक्टिस अच्छे से कर सकें। तो देखते हैं, सबसे पहले नंबर वन पे है हमारे सामने लिखा हुआ है प्रोसीड। प्रोसीड का मतलब होता है लगातार आगे की ओर बढ़ते रहना। तो हम लगातार आगे की ओर बढ़ते हैं, तो इसके लिए देखिए कौन सी मीनिंग यहाँ पे लिखी हुई है। लिखी हुई है टू गो फॉरवर्ड। इसका मतलब भी होता है कि लगातार आगे की ओर चलते हुए चले जाना। तो हम इसे आसानी से मैच कर देंगे। तो देखिए अभी आप जब सारे मैं जो है मैच द फॉलोइंग अच्छे से आपको डिस्कस करके बता दूं, तब आप उसका स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिएगा, क्योंकि ये स्क्रीनशॉट आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट होगा। आप कभी भी जब आपको टाइम मिले तो बस एक बार स्क्रीनशॉट open करिए और जितने भी मैच द फॉलोइंग्स हैं उन्हें देखते हुए चले चलिए। आप बार-बार अगर इनको देखते रहेंगे तो आपके माइंड में ये शब्द लर्न हो जाएंगे। तो देखते हैं इन पे लिखा हुआ है सेक्रेड। सेक्रेड का मतलब होता है पवित्र। क्या होता है? पवित्र। और इसमें से यहाँ पर कोई एक मीनिंग ऐसे लिखी हुई है जिसका मतलब होता है पवित्र। तो देखिए क्या लिखी हुई है, हॉली। क्या लिखी हुई है? हॉली को मैंने इससे मैच कर दिया। हॉली का मतलब ही होता है पवित्र। बोलते हैं Ganga is a holy river. अगले नंबर पे आ रहा है रेस्क्यू। और रेस्क्यू का मतलब क्या होता है जी? रेस्क्यू का मतलब होता है बचाना। देखिए आर्मी वाले मैन, आर्मी मैन क्या करते हैं? रेस्क्यू ऑपरेशन करते हैं। और रेस्क्यू ऑपरेशन का मतलब होता है बचाना, और बचाने को सेफ से मैच कर दिया है, सेफ से मैच कर दिया है। और अब लास्ट में बचा है मॉर्न। मॉर्न का मतलब होता है दुख व्यक्त करना। तो दुख व्यक्त करने का मतलब होता है एक्सप्रेस सॉरो, और एक्सप्रेस सॉरो को कर देंगे मॉर्न से मैच। तो इस तरीके से आपने देखिए पहला मैच द फॉलोइंग आसानी से समझा है। अगर आपको समझ में आए तो समझ लीजिए, फिर आपके चार नंबर कहीं ना कहीं आपके पास धीरे-धीरे पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। वैसे तो कुछ बच्चों को मैच द फॉलोइंग करने में कोई जो है ज़्यादा परेशानी नहीं होती है, लेकिन फिर भी आप भी एक बार वीडियो को मन लगा के देखिए, क्योंकि कुछ पॉइंट होते हैं जो कहीं ना कहीं आपसे गलती करा देते हैं, तो उन पॉइंट को दूर करने के लिए बस एक वीडियो आपके लिए पर्याप्त है। तो देखते हैं second match the following. Second the match following क्या करता है, सबसे पहले आपके सामने लिखा हुआ है सील्ड। अच्छा, सील्ड का मतलब क्या होता है? सील्ड का मतलब होता है रक्षा करना। और रक्षा करने की मीनिंग लिखी हुई है आपके सामने प्रोटेक्शन। क्या लिखी हुई है जी? प्रोटेक्शन। और आपने सील्ड को प्रोटेक्शन से मैच कर दिया, तो प्रोटेक्शन का मतलब भी होता है रक्षा करना। अब आपको एक काम करना है कि अगर आप कभी भी मैच द फॉलोइंग कर रहे हैं, अगर आपको इधर के वर्ड्स समझ में नहीं आ रहे हैं तो प्लीज़ आप इधर डिस्कस करिए। इधर डिस्कस करेंगे तो आप आसानी से इस सामने वाले को मैच कर सकते हैं। तो देखिए नेक्स्ट नंबर पे लिखा हुआ है रियून। अच्छा, रियून का मतलब क्या होता है? रियून का मतलब होता है बर्बाद हो जाना। और बर्बाद होने को किससे मैच करते हैं हम? डिस्ट्रॉय से। और डिस्ट्रॉय क्या हो गया? नष्ट हो जाना या फिर बर्बाद हो जाना। आगे नंबर आया है ट्रोली। जी जो सही कह रहे हैं आप, ट्रोली होता है। ट्रोली को क्या बोलते हैं? सच कहते हैं। और सत्य को किससे मैच करना है? रियली। क्या करते हैं? रियली। और ट्रूली को मैंने रियली कर दिया। अब एक बचा है जी, एक कौन सा है देख लेते हैं, उसे भी लिखा हुआ है प्रीसियस। और आपके लिए ये क्लास प्रीसियस होगी। वैल्यूबल है जी, वैल्यूबल का मतलब होता है कीमती, और इसकी कीमत आपके लिए चार नंबर है, और चार नंबर के लिए आपको तो वीडियो देखना ही पड़ेगा। तो देखिए आपके दो Matching word आपने आसानी से कर लिए, और आपको बस समझ में आ रहा होगा कि हाँ बहुत आसान होता है। बस एक बात आप अपने माइंड में बिठा के रखिएगा कि जैसा मैं आपके सामने कर रहा हूँ, प्लीज़ आप ऐसा एग्ज़ाम में मत करिएगा। आपको देगा वो ऐसे ही, लेकिन आपको क्या करना है, जैसे कि सील्ड का प्रोटेक्शन हुआ है तो सील्ड का प्रोटेक्शन आप क्या करेंगे, वहां पे सील्ड के सामने एरो बना करके प्रोटेक्शन को उसके सामने पुट करना है। ऐसे करेंगे तो ये जी बच्चों का काम होता है, और आप अब बच्चे नहीं रहे तो आपको क्या करना है, आपको पता है आपको क्या करना है। आपको मैच द फॉलोइंग वर्ड का जो शब्द है वो उसी के सामने ही पुट करना है। कोई बच्चा, जितने बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ आप ये गलती मत करिएगा, क्योंकि इससे जो है एग्जामिनर पर दूसरा इफेक्ट पड़ता है और वो आपके लिए हार्मफुल हो जाएगा, है ना। तो देखते हैं नेक्स्ट, आगे लिखा हुआ है एनएक्साइटी। एनएक्साइटी का मतलब होता है जी क्या होता है, चिंतित होना। और चिंतित होने के लिए भी कोई मीनिंग है। आप लोग को भी अपने एग्जाम के प्रति एंग्जाइटी है, चिंता है, जिसको हमने एक मैच कर दिया कंसर्न से। कंसर्न का मतलब भी होता है चिंतित होना। नेक्स्ट आया है रिसेंबल, और रिसेंबल का मतलब क्या होता है? रिसेंबल का मतलब होता है एक जैसा दिखाई देना, एक जैसा दिखाई देना। तो लिखा हुआ है टू लुक लाइक। क्या लिखा हुआ है? टू लुक लाइक। आपको सारे शब्द देखने में सही लग रहे हैं कि नहीं, पहले तो ये देख लीजिए। अगर आपको शब्द दिख नहीं रहे हैं तो प्लीज़ थोड़ा सा सुनते हुए चलिएगा, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। आगे लिखा हुआ है क्रीमेटेड। क्रीमेटेड ये शब्द आया है The Ganga से, और क्रीमेटेड का मतलब क्या होता है जी? क्रीमेटेड का मतलब होता है दाह संस्कार करना। और लिखा हुआ है बर्न इनटू फायर। बर्न मतलब होता है जला देना, कहाँ? फायर, आग में। और आग में जलाने को क्या बोलते हैं? क्रीमेटेड बोलते हैं। तो इस तरीके से आपने ये भी कम जो है क्रीमेटेड का भी कर लिया। एक बचा हुआ है स्प्लेक्टर लिखा हुआ है, और स्प्लेक्चर का मतलब होता है शिल्प कला। शिल्प कला क्या होती है जी? शिल्प कला का मतलब होता है पत्थरों पे जो कलाकारी करना। तो पत्थरों पे कलाकारी करने को किससे करेंगे? आर्ट ऑफ स्टोन कार्विंग। तो आपने इसको इससे मैच कर दिया। इस तरीके से आपने तीन मैच द फॉलोइंग कर लिए हैं और तीनों आपके समझ में आए ज़रूर होंगे। अगर आए हैं तो आपने वीडियो को लाइक ज़रूर किया होगा और साथ ही साथ एक कमेंट ज़रूर किया होगा। तो देखते हैं फोर्थ नंबर पे लिखा हुआ है कि मिस्ट्री, और आप सबकी कुछ ना कुछ मिस्ट्री होती है, बस वो आपके बेस्ट फ्रेंड को पता होती है जी। हाँ बिल्कुल पता होती है। मिस्ट्री को क्या बोलते हैं? मिस्ट्री को बोलते हैं सीक्रेट, रहस्य। क्या बोलते हैं? रहस्य बोलते हैं जी। एज, एज का मतलब क्या होता है? कई सारे बच्चे इसमें जो है वीडियो देख रहे हैं, उन्होंने मैच खेला होगा और उनके बल्ले से जब एक एज लग के विकेट कीपर ने कैच लिया होगा तो उसको बोलते हैं एज लगना, अर्थात किनारा लग जाना बल्ले का। तो एज का मतलब क्या हो गया? इंड। क्या हो गया? इंड हो गया। तो जो है अब आगे देखते हैं, थर्ड नंबर पे लिखा हुआ है फैमिलियर। फैमिलियर का मतलब क्या होता है जी? फैमिलियर का मतलब होता है आप एक दूसरे से फैमिलियर हैं, एक दूसरे से परिचित हैं और आप हमसे भी फैमिलियर हो चुके हैं। तो फैमिलियर का किससे मैच कर देना है? फैमिलियर का कर देना है मैच नोन से। नोन का मतलब भी होता है एक दूसरे को जानना या जानने वाला। लास्ट में आता है ग्रेविटी, और ग्रेविटी का मतलब होता है जी गंभीरता, और गंभीरता को मैच करना है सीरियसनेस से। तो इस तरीके से आपने एक तरफ के जो चार मैचिंग वर्ड हैं उन्हें आसानी से समझ लिया। ये सारे मैचिंग वर्ड मैक्सिमम टाइम आपके एग्जाम में प्रीवियस ईयर सेट से लिए गए हैं। मैंने बहुत से संजो करके एक एक करके आपके लिए रखा हुआ है, क्योंकि ये इनमें से अगर एक भी कहीं इधर से उधर आएगा तो आप प्लीज़ हमें ज़रूर बताइएगा। वैसे तो अगर आपने ये सारे पढ़ लिए तो इनमें से एक भी ऐसा मैचिंग वर्ड नहीं होगा जो आपको आपके एग्ज़ाम में ना मिले। तो अब आते हैं सेकंड लाइन पे और देखते हैं कि सबसे पहला मैचिंग वर्ड क्या कह रहा है।
तो सबसे पहला Matching word क्या कह रहा है जी, देख लीजिए, लिखा हुआ है इंटायर। और इंटायर का मतलब क्या होता है? इंटायर का मतलब होता है संपूर्ण, टोटल। तो टोटल से हमें क्या करना है, इसको मैच कर देना है और मैंने इसे टोटल से मैच कर दिया। अब देखते हैं लिखा हुआ है क्रीस्ट। अजी क्रीस्ट का मतलब क्या होता है, आपने तो लंचों में पढ़ रखा है क्रीस्ट। अब क्रीस्ट का मतलब क्या होता है जी? क्रीस्ट का मतलब होता है पीक, और पीक को क्या बोलते हैं? चोटी। क्रीस्ट को बोलते हैं चोटी। कौन सी? बालों की नहीं, पहाड़ों की। पहाड़ों की चोटी को क्रीस्ट बोलते हैं और बालों की चोटी को पोनी। लिखा हुआ है बंच, और बंच को क्या बोलते हैं? आप लोग का भी एक बंच होता है, एक ग्रुप होता है। आपने इसको मैच कर दिया जी ग्रुप से। लास्ट का बता जी, कौन बताएगा लास्ट वाला? हाँ कौन बताएगा? अजी जब पूरा का पूरा आपके सामने लिखा हुआ है एविडेंट। एविडेंट का मतलब क्या होता है आप बता सकते हैं। आपके लिए सब कुछ अब जितने भी Matching word हैं वो आपके लिए एविडेंट हो गए हैं, अर्थात क्लियर हो गए हैं, स्पष्ट हो गए हैं। अब जब स्पष्ट हो जाएंगे तो आप आसानी से उन्हें बता सकते हैं। देखिए कितने आसानी से आप मैच द फॉलोइंग कर रहे हैं। और एक बेहद इंपॉर्टेंट आपके लिए मैं बात बताऊं कि कभी भी आपके एग्जाम में जो मैच द फॉलोइंग होता है वो आपको कभी भी एक दूसरे के सामने रख करके नहीं देगा। तो इस बात को आप माइंड लगाइएगा। मैं अब आपको एक ऐसा तरीका बताता हूं कि अगर आपको कहीं कोई कंफ्यूजन लगे तो आप उसका यूज़ करिएगा। जैसे कि हम देखते हैं यहाँ पे कई सारे शब्द लिखे हैं जिनमें से कुछ ऐसे शब्द हैं जो आप मैक्सिमम टाइम पढ़ चुके हैं और आपको कुछ कंफ्यूजन भी लग सकती है। जैसे लिखा हुआ है फेम। अजी फेम का मतलब तो पता होगा, अगर आप पढ़ाई करेंगे तो आपको भी एक अच्छी फेम मिलेगी और फेम मिलेगी तो आपके घर वालों को बहुत अच्छा लगेगा। और फेम के लिए कोई इधर से हम शब्द देखते हैं। और फेम के लिए देखिए लिखा हुआ है एम्फेसाइज, इसका मतलब होता है जोर देना। लोनली, हाँ जी लोनली का मतलब क्या होता है? अक्षय कुमार तो बहुत अच्छे तरीके से बताया है जी, लोनली लोनली ऐसा ही कुछ बताया उसने। तो लोनली का मतलब क्या होता है? लोनली का मतलब होता है अकेला। रेपुटेशन, रेपुटेशन का मतलब क्या होता है? प्रसिद्धि होता है सर। तो इसे मैच कर दीजिए। देखिए एक मैंने मैच कर लिया। अब आपको मैं एक बात बताऊं कि ये शब्द इसके लिए नहीं है और ये शब्द इसके लिए नहीं है और इसका तो पहले से मैच हो रखा है। अब जब इस सिचुएशन में आएंगे तब हमें क्या करना है, देखिए अब इनमें से दो में से कोई एक का पता लगाने की कोशिश करिए। अब आपको इसमें से तीनों में से कोई शब्द नहीं समझ में आ रहे हैं, लेकिन इधर तो एक सेड लिखा हुआ है। सेड का मतलब क्या होता है? कहना। और सेड को कहने से मिलाना है अटर्ड। अटर्ड का मतलब होता है कहना। तो अब देखिए क्या हुआ, आपके लिए बिल्कुल सामने सामने से ये पता चल गया कि ये इसका हो नहीं सकता, तो सीधी सीधी बात ये इसका होगा और ये इसका होगा। इस तरीके से भी आप आसानी से Matching word को अपने माइंड से कर सकते हैं। तो देखिए हम आपको सही सही से एक एक शब्द का पहले मीनिंग बताते हैं ताकि आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम बिल्कुल हो ही ना। आप देखते ही Matching word बिल्कुल समझ लीजिए, फूले ना समाए कि आपने ऐसे Matching word पहले कर रखे हैं। फेम को मैचिंग करना है रेपुटेशन से। फेम का मतलब होता है प्रसिद्धि और इंसिस्ट का मतलब होता है जोर देना। तो हमने इसे मैच किया एम्फेसाइज से, इससे मैच कर दिया। और अटर्ड का मतलब होता है कहना, बोलना, और बोलने को मैंने मैच कर दिया सेट से। और बचा हुआ जिस सॉलरिटी, और सॉलरिटी का मतलब होता है लोनली, लोनली, और लोनली को मैच कर दिया मैंने सॉलरिटी से, इसका मतलब होता है अकेला। तो इस तरीके से आपका ये Matching word भी आपके लिए कंप्लीट होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट नंबर पे, और नेक्स्ट नंबर पे है आपके लिए सबसे पहला शब्द जिसका नाम है एबुडेंट। और ये जितना भी है आपके लिए एबुडेंट है, प्रचुर है, और प्रचुर को मैंने मिलाया एम्पल से। किससे? एम्पल से। इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ध्यान से देखिएगा। एबुडेंट का मतलब होता है प्रचुर, और प्रचुर को मैंने मैच कर दिया एम्पल से। अब देखते हैं प्रिजर्व लिखा हुआ है, और प्रिजर्व का मतलब होता है संजो के रखना। और आप जब इसका स्क्रीनशॉट लेंगे तो प्लीज़ आप भी उसे प्रिजर्व रखिएगा। और प्रिजर्व का मतलब होता है केप्ट सेफ। क्या होता है? केप्ट सेफ। और इसे भी आसानी से आपने मैच कर दिया। आप देखते हैं लिखा हुआ है अटैच्ड। अटैच्ड का मतलब क्या होता है जी? अटैच का मतलब होता है जुड़ा होना, लगा होना। तो या फिर इसे मैच करेंगे अनेक्स्ड से। अनेक्स्ड का मतलब भी होता है जुड़ा हुआ या कब्जे में लिया हुआ। इसको मैच कर दिया मैंने अनेक्स्ड से। अब बचा हुआ है वॉस्ट, और वॉस्ट का मतलब क्या होता है? विशाल होता है जी, विशाल। और विशाल तो वीडियो भी देखता है कभी-कभी हमारा, तो विशाल ने वेस्ट को ह्यूज से मिला दिया। और इस तरीके से आपका ये Matching word भी कंप्लीट होता है। अगर आपको समझ में आ रहा है तो वीडियो को एक बार शेयर ज़रूर करिएगा, ताकि आपके साथ-साथ आपके जो जिगरी दोस्त हैं वो भी इस वीडियो का मज़ा ले सकें और बड़े आसानी से उनके जो चार नंबर मिलने वाले हैं वो उनके पास भी आ जाएं। देखते हैं लास्ट में आता है करस्पॉन्डेंस। और करस्पॉन्डेंस का मतलब क्या होता है जी? क्या होता है करस्पॉन्डेंस का मतलब? लेंचो ने करस्पॉन्डेंस शुरू करी थी गॉड के साथ, और गॉड के साथ करस्पॉन्डेंस शुरू करी थी, इसका मतलब होता है exchange letter, exchange of letters. और एक्सचेंज मतलब होता है बदलना। क्या बदलना जी? लेटर बदलना।
आपके पापा के समय की बातें हैं, जब आपके पापा के साथ होता था करस्पॉन्डेंस, वहाँ से एक लेटर आया तो इधर से भी एक लेटर जाया करता था। आज ये काम मोबाइल के पास हो गया है और मोबाइल मैसेज को इधर से उधर करता है। तो आपको याद रखना है करस्पॉन्डेंस का मतलब होता है एक्सचेंज ऑफ लेटर, पत्रों को इधर से उधर करना, बदलना, यानी उसका प्रत्युत्तर देते रहना। आगे लिखा हुआ है इंडिकेट, और इंडिकेट कर दिया गया है आपको। इंडिकेट का मतलब क्या कर दिया गया है? शो कर दिया गया है, दिखा दिया गया है। आगे आता है कि एट लेंथ, और एट लेंथ का मतलब क्या होता है? एट लास्ट, आखिरी का। तो इसे मैच कर दिया एट लास्ट से, और फिर बचता है लास्ट का पार्टिकुलर, और पार्टिकुलर को क्या बोलते हैं? विशेष, और इसको मैच कर दिया मैंने स्पेशल से। तो इस तरीके से आपने सेकेंड लाइन वाले मैचिंग वर्ड्स वो भी आसानी से कर लिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। तो इस तरीके से आपने दो लाइन के मैचिंग वर्ड्स कंप्लीट कर रखे हैं। आते हैं तीसरी लाइन पे और इसे भी अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले ही लिखा हुआ है इंथ्रल्ड। आपने जैसे ही देखा कि ये वीडियो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो आप इंथ्रल्ड हो गए जी। इंथ्रल्ड का मतलब क्या होता है? क्या होता है? चार्म हो जाना, आकर्षित हो जाना। आपको क्या मिल गई? खुशी मिल गई। अब आया है ग्लूमी। अच्छा, ग्लूमी का मतलब क्या होता है? ग्लूमी का मतलब होता है दुखी, और दुखी को मैंने मैच कर दिया शौरों से। क्या कर दिया? सौरोफुल। और सौरोफुल का मतलब भी होता है दुखी। देखिए ये आपके सामने जो मैच द फॉलोइंग है ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रखे हुए हैं। कंफ्यूजन ये रखे हुए हैं क्योंकि इसमें ग्लूमी और अपसेट दो ऐसे शब्द हैं जो आपको कंफ्यूज कर देंगे कि ग्लूमी का मतलब सॉरोफुल से मिल-, मिला दें, ग्लूमी का मतलब मिला दें वरीड से, और ग्लूमी जब वरीड से मिलेगा तो गलत हो जाएगा। तो इसे किससे मिल-, मिलाना है? अपसेट से। अपसेट मतलब होता है चिंतित, और इसको मिलाना है वरीड से। इस बात को ध्यान दीजिएगा, ये मैच द फॉलोइंग आपके लिए बहुत बेहद इंपॉर्टेंट है। लिखा हुआ है कंसर्टेन, और कंसर्टेन का मतलब होता है निराश होना, और इसे मिला दिया मैंने कन्फाइन से। तो इस तरीके से आपने ये वाला मैचिंग वर्ड भी कर लिया है और आशा है कि आपको समझ में भी आ रहे होंगे। आते हैं नेक्स्ट मैचिंग वर्ड पे और देखते हैं लिखा हुआ है प्रोटेस्ट। क्या लिखा हुआ है जी? प्रोटेस्ट लिखा हुआ है, और प्रोटेस्ट भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रोटेस्ट का मतलब होता है एक विरोध में बोलना। लिखा हुआ है टू स्पीक अगेंस्ट, और इसे मैंने मैच कर दिया टू स्पीक अगेंस्ट से। ये भी आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट था और आपने प्रोटेस्ट को टू स्पीक अगेंस्ट से मैच कर दिया। आया है कभी आर्ग्यू, और आर्ग्यू भी आप लोग कभी-कभी आपस में कर लेते हैं, और आर्ग्यू का मतलब होता है बहसबाजी करना या एक दूसरे से संवाद करना। तो इसका हो गया टू डिस्कस। क्या हो गया जी? टू डिस्कस, एक दूसरे से आर्ग्यू करना, बहसबाजी करना।
आया है क्रॉक्स। क्रॉक्स का मतलब क्या होता है? क्रॉक्स का मतलब होता है बदमाशों का एक झुंड, और बदमाशों को क्या बोलते हैं? डिसऑनेस्ट पीपल। आपने पढ़ा होगा कि लेंचो को जो है पोस्टल एम्प्लॉयज क्या लगे थे? क्रॉक्स लगे थे, और क्रॉक्स लगे थे तो इसको मैंने मिला दिया डिसऑनेस्ट पीपल से। और फिर लास्ट का बचता है सॉफ्ट। जी बहुत इंपॉर्टेंट है सॉफ्ट, तो इतना इंपॉर्टेंट है कि क्या बताएं। जैसे ही आपको मार पड़ती है तो आप भी थोड़ी देर बाद क्या करते हो? सॉफ्ट करते हो। पहले तो खूब तेजी से क्राई करते हो, उसके बाद सॉफ्ट करते हो। इसका मतलब क्या हुआ? वीप स्लोली, धीरे धीरे रोते हो आप। क्या करते हो? धीरे धीरे रोते हो। तो इस तरीके से ये मैच द फॉलोइंग भी आपके लिए कंप्लीट होता है। अब आते हैं लास्ट में, और लास्ट का भी देख लेते हैं, और इसके बाद फिर आपको कुछ अच्छे अच्छे Matching word कराते हैं। लिखा हुआ है वो, वो का मतलब होता है प्रतिज्ञा करना। क्या करना? प्रतिज्ञा करना। और बताइए कि प्रतिज्ञा करने के लिए कौन सी मीनिंग बिल्कुल परफेक्ट है जी, बताइए जल्दी से, क्योंकि आप अगर वीडियो देख रहे हैं तो आप भी थोड़ी सी मेहनत करेंगे तभी आपको मजा आएगी। बहुत अच्छे हैं, हाँ बिल्कुल सही जा रहे हैं आप लोग। वोव का मतलब होता है जी टू प्लेज। क्या होता है? प्लेज। और आप लोग भी स्कूल में प्लेस कर चुके हैं, बहुत ज़्यादा प्लेज है वो, प्लेस और प्लेज ये दूसरा है, ठीक है जी। इनफ सर जितना बता रहे हैं इनफ है मेरे लिए। अजी इनफ नहीं है अभी, अभी तो और भी सीखना है। इनफ तो तब होगा जब एक बोर्ड इतना ही और सीख जाएंगे। तो इनफ का मतलब क्या होता है जी? पर्याप्त होना। और पर्याप्त को किससे मैच कर दिया है? सफिशियंट से। सफिशियंट का मतलब भी होता है पर्याप्त हो जाना। तो इस तरीके से आपने दो मैच द फॉलोइंग कर लिए। अब आते हैं दो पे। माइंड लगाइएगा जी, इसका इससे तो हो नहीं सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता सर, तो इसका इससे कर दिया जाए। हाँ जी कर दिया जाए, लेकिन सर हिंदी बता दीजिए। वेयरिंग का मतलब होता है जी बदलना। क्या होता है जी? बदलना। और इसको मैच कर दिया मैंने चेंज से। लास्ट में आता है र्यूड, और कुछ बच्चे तो र्यूड होते ही हैं, और र्यूड का मतलब होता है जी असभ्य या अशिष्ट। तो इस तरीके से आपने ये सारे Matching word आपने कर रखे हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो प्लीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस समय आप स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिए, क्योंकि एक स्क्रीनशॉट आपके चार नंबर पक्के कर सकती है। आप अगर स्क्रीनशॉट ले चुके होंगे तो मैं अब आपको आगे के Matching word की तरफ ले चलता हूं, और वो Matching word भी सिखाने की कोशिश करूंगा जो आपके एग्जाम में प्रीवियस ईयर के सेट में आए हुए हैं। वो इम्पोर्टेंट इसलिए हैं क्योंकि उन्हीं में से तो एग्ज़ाम में मैक्सिमम टाइम पूछा जाता है। तो आते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार के Matching word आगे करने को मिलते हैं। तो आइए देखते हैं कुछ आगे के Matching words जो आपके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इन Matching word को करके आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आज क्लियर हो जाएगा। देखिए सबसे पहले लिखा हुआ है यहाँ पे हीड, और हीड का मतलब होता है ध्यान से सुनना, और आप लोग मेरी बातों को अच्छे से हीड करिए। हीड का मतलब होता है जी ध्यान से सुनना, और इसका मतलब होता है पे अटेंशन, ध्यान ध्यान देना। और रैपिडली, कभी कभी मैं थोड़ा सा रैपिडली काम करता हूँ। रैपिडली का मतलब होता है जल्दबाजी से और जल्दी से। इसको मैंने मैच किया क्विकली, इससे मैच कर दिया जी क्विकली। और आगे देखते हैं बिलोंग। बिलोंग का मतलब जी क्या होता है? रिलेटेड होना, एक दूसरे से आप क्या हो जाते हैं, बिलोंग कर जाते हैं। और बिलोंग का मतलब हो गया रिलेटेड होना, एक दूसरे से जुड़े हुए होना। लिखा हुआ है फ्लैग पोल्स। अजी फ्लैग पोल्स का मतलब क्या होता है? फ्लैग पोल्स का तो बहुत ही आसान मतलब होता है। फ्लैग पोल्स का मतलब होता है एक सूखा डंडा, और इसका मतलब होता है यहाँ पे मस्ट। मस्ट का मतलब होता है पतवार, जिससे नाव का, नाव में ये यूज होता है और इसे यहाँ पे बोलते हैं मस्ट। अब यहाँ पे आते हैं सेकंड नंबर पे और देखते हैं लिखा हुआ है अप्रिसिएट। जिस समय आपका रिजल्ट आएगा तो मैक्सिमम लोग आपके लिए अप्रिसिएट कर रहे होंगे, तो आप उस अप्रिसिएट को सुनने के लिए आज क्या करेंगे, हार्ड वर्क करेंगे। तो यहाँ पे हार्ड वर्क भी है, टॉयल्ड आया है और अप्रिसिएट भी आया है। तो अप्रिसिएट तब होता है जब आप टॉयल्ड करते हैं, और टायल्ड का मतलब होता है, टायल्ड का मतलब होता है जी हार्ड वर्क, कठिन परिश्रम करना। तो पहले अप्रिसिएट को मैच करना है, किससे, किससे मैच करेंगे, एडमायर से। एडमायर का मतलब होता है प्रशंसा करना। तो अब देखते हैं एग्जाइल लिखा हुआ है। एग्जाइल का मतलब क्या होता है? एग्जाइल का मतलब होता है वनवास चले जाना, और इसको मैच करेंगे बेनिशमेंट। किससे मैच करेंगे जी? बेनिशमेंट। इसका मतलब होता है वनवास की ओर चले जाना। टाइल्ड, टाइल्ड का मतलब होता है हार्ड वर्क या फिर वर्क हार्ड, कठिन परिश्रम करना। आगे लिखा हुआ है ब्लगिंग। सोक्रेटिस की आंखें जो थी वो ब्लगिंग थी, थोड़ा सा कमिंग आउट थी, बाहर थी, तो आपने यहाँ पे लिख दिया कमिंग आउट। जी कमिंग आउट में देखिए C O M I N G coming और ओ फिर आउट, कमिंग आउट, और इसको मैंने मैच कर दिया कमिंग आउट से, ब्लगिंग आउट। ठीक है, ब्लगिंग का मतलब कमिंग आउट। आगे लिखते हैं वेल्थ, और वेल्थ का मतलब जी क्या होता है? वेल्थ का मतलब होता है, ये होता है कि अगर आज आप मेहनत करेंगे तो आपके पास बहुत सारी वेल्थ होगी। इसका मतलब होता है संपदा यानी धन, रिचेस धनी। इसको मैंने मैच कर दिया रिच से। आगे आता है पोस्ट। पॉज, पॉज का मतलब क्या होता है जी? पॉज का मतलब होता है रोक देना, और रोकने को क्या होता है? स्टॉप। आप कभी-कभी वीडियो को पॉज करके भी देखते हो। होमेज आया है जी, होमेज तो The Ganga से रिलेटेड है, और होमेज का मतलब होता है श्रद्धांजलि। श्रद्धांजलि को मैच करेंगे ट्रिब्यूट से। किससे मैच करेंगे जी? ट्रिब्यूट से। आगे बचा हुआ रिलेक्टेंट, और रिलेक्टेंट का मतलब होता है अनिच्छुक, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है। रिलेक्टेंट, रिलेक्टेंट का मतलब होता है अनिच्छुक, और इसे मैच कर देंगे अनविलिंग से। तो इस प्रकार ये आपके Matching word कंप्लीट हुए। अब आते हैं सेकेंड स्टेज पे और उसे भी देखने की कोशिश करते हैं कि आखिर इसमें किस प्रकार के मैच द फॉलोइंग वर्ड्स आए हुए हैं।
सबसे पहले लिखा हुआ जी पजल्ड। आप मैचिंग वर्ड्स को देख करके थोड़ा सा तो पजल्ड हो जाएंगे। अजी थोड़ा सा नहीं होंगे ही नहीं, क्यों नहीं होंगे? क्योंकि आज वीडियो देख रहे हैं आप और आपको पजल्ड नहीं होना है। इसका मतलब हो गया जी कंफ्यूज, और पजल्ड का मतलब क्या हो गया जी? कंफ्यूज। पजल का मतलब होता है भ्रमित हो जाना। हेगल, हेगल का मतलब होता है जी बार्गेनिंग। बार्गेनिंग का, बार्गेन का मतलब क्या होता है जी? बार्गेन का मतलब होता है सौदेबाजी करना, और हेगल का मतलब भी होता है सौदेबाजी करना। A lot of, a lot of का मतलब क्या होता है जी? बहुत सारा। मच, इसको किससे चेंज कर देंगे? मैच कर देंगे, सॉरी मच से। किससे? मच से। अब लास्ट का आया है डिस्पेयर। जो बच्चे मेहनत नहीं करेंगे उनके हाथ डिस्पेयर हाथ आएगी। क्या आएगी? निराशा हाथ आएगी। इसको बोलते हैं होपलेसनेस, निराशा। डिस्पेयर का मतलब होता है निराशा। तो देखिए कितनी आसानी से आपने ये मैच द फॉलोइंग वर्ड भी कर लिया है। देखते हैं नेक्स्ट आगे क्या आता है। हाँ जी देखते हैं, बिल्कुल देखते हैं। टैलेंट्स, बहुत से बच्चों के अंदर किसी न किसी प्रकार का टैलेंट होता है। ऐसा माना जाता है कि हर व्यक्ति के अंदर किसी न किसी प्रकार का टैलेंट होता है, और टैलेंट को मैच करेंगे हम नेचुरल क्वालिटीज, प्राकृतिक गुणों से, है ना। सॉफ्ट आया है जी, सॉफ्ट शायद आपने थोड़ी देर पहले कर रखा हुआ है। सॉफ्ट का मतलब क्या होता है जी? सॉफ्ट का मतलब होता है मौन, और मौन का मतलब होता है दुखी या धीरे धीरे से रोते रहना। वोव का मतलब क्या होता है जी? वोव का मतलब होता है रेडी हो जाना, और रेडी को मैच कर दिया मैंने इनडेप्टेड से, और इससे मैच करने के बाद आता है लास्ट का इन कर्स ऑफ, और इन कर्स ऑफ का मतलब होता है के दौरान, और इसे मैच कर दिया ड्यूरिंग से। अच्छा कुछ देखिए सेम सेम ही होते चले जा रहे हैं, ऐसे ही मैचिंग बढ़ते क्या सर? नहीं, प्लीज़ आप इस तरीके से मत करिएगा। मैं बार बार कहता हूँ कि आपको वहाँ पे टैलेंट्स के सामने ऐसे ही नेचुरल क्वालिटीज़, ऐसे क्या करना है, इसको ऐसे नेचुरल क्वालिटीज़ यहाँ पे लिखना है और इसका एरो यू बना देना है। इस तरीके से करेंगे तभी आपका रिस्पॉन्स अच्छा मिलने वाला है। अगर ऐसे कर दिया तो बहुत ही खराब काम करेंगे फिर आप। आपको बच्चों जैसा बिल्कुल नहीं करना है। आगे देखते हैं, लिखा हुआ है एमिएबल, और एमिएबल क्या थे? पोस्टमास्टर थोड़ा सा एमिएबल थे, मित्रवत थे, इसे मैच कर दिया जी फ्रेंडली से। और आते हैं बिसाइड्स। बिसाइड्स का मतलब क्या होता है? बिसाइड्स का मतलब होता है के अतिरिक्त, और इसको मैच कर दिया मैंने इन एडिशन ऑफ से। इन एडिशन ऑफ का मतलब होता है के अतिरिक्त। आता है विजडम। विजडम कुछ बच्चों के अंदर तो विजडम तो बहुत ज़्यादा है, इसको मैच कर देंगे प्रूडेंस से। और लास्ट का बचा हुआ है डिवाइन, और डिवाइन का मतलब होता है दैवी। क्या होता है जी? दैवी। इसे मैच कर दिया गॉडली। और आसानी से आपने दूसरी लाइन के सारे के सारे मैचिंग वर्ड्स कर लिए हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि ये हर बार एग्जाम में पूछे गए मैचिंग वर्ड आप कर रहे हैं। कोई भी आपके लिए यहाँ पे बेकार का Matching word नहीं है, सारे के सारे बेहद इंपॉर्टेंट हैं। इन्हीं में से आपके चार Matching word आपके एग्जाम में जरूर आएंगे, या आपसे वादा करते हैं। अब देखते हैं लास्ट की लाइन और देखते हैं सबसे पहले लिखा हुआ जी फिगर। हाँ, बहुत से लोगों का बहुत अच्छा फिगर होता है जी। फिगर का मतलब होता है शेप, शेप का मतलब होता है एक आकार, और फिगर को मैच कर दिया जी शेप से। आगे आता है बिडिंग। क्या आता है जी? बिडिंग। और बिडिंग का मतलब क्या होता है? बिडिंग का मतलब होता है आदेश दे देना। आदेश दे देने को मैं मिला देता हूं ऑर्डर से। किससे जी? ऑर्डर से। समझ में आ रहे हैं कि नहीं आपको? अगर समझ में आ रहे हैं तब तो ठीक है, वैसे आपका फिर वीडियो देखना फिर बेकार हो जाएगा। तो अगर समझ में आ रहा है तो प्लीज़ आप मन लगा के वीडियो देखिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आया है थ्रल्ड। थ्रल्ड का मतलब होता है थोड़ा सा ओवरजॉयड हो जाना, खुश हो जाना। तो इससे मैच कर दिया ओवरजॉयड से, थोड़ा सा खुशी हाथ आ जाना। कौन सी खुशी जी? को, कौन सी? हाँ, अंदर से जो मिलती है वो खुशी। लास्ट में आ रहा है वेविडली। वेविडली का मतलब क्या होता है जी? आपको सारा का सारा मैं विविडली बता रहा हूँ, विस्तृत बता रहा हूँ। अगर हम ध्यान से इसको पढ़ें तो लिखा हुआ है ना विविधली, विविध रूप से, और इसको मैंने आपके लिए क्या कर दिया है? क्लियरली। क्या कर दिया जी? क्लियरली। बिल्कुल सही हो गया है सर, आपने ये Matching word भी कर लिया है। नेक्स्ट देखते हैं। हाँ, दो ही तो बचे हुए हैं, ये भी देख लेते हैं, और उसके बाद आपके Matching word कहीं से भी होंगे आप आसानी से कर सकते हैं। इसे देखने के बाद आप Matching word जो भी आपके बुक्स में है उनको करिएगा। अगर आपको कहीं प्रॉब्लम आ रही है तो प्लीज़ आप मेरे मोबाइल नंबर पे मैसेज करके आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर मैं लिख देता हूं ताकि आपको जो है कोई प्रॉब्लम ना हो सके। ये लिखा हुआ है 8543017611। आप मुझे मैसेज करके जिस प्रकार की भी आपको कोई समस्या हो रही है एग्ज़ाम में रिलेटेड या इंग्लिश से या फिर और भी अदर सब्जेक्ट से आप रिलेटेड पूछ सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा स्पेशल मैं आपके लिए इंग्लिश में हूँ और आप इंग्लिश का रिलेटेड हमसे कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं, कभी भी कर सकते हैं। तो देखते हैं लिखा हुआ है स्टेयर। स्टेयर का मतलब क्या होता है? बहुत से बच्चे इस समय स्टेयर कर रहे हैं। स्टेयर का मतलब होता है गेज। क्या होता है जी? गेज करना, एक टक देखना। आप लोग इस समय गेज कर रहे हो जी। आगे लिखा हुआ है अर्ज। अर्ज का मतलब क्या होता है जी? क्या होता है? अर्ज का मतलब होता है इंसिस्ट। अर्ज का मतलब होता है इंसिस्ट, थोड़ा सा जोर देना, बोल देना। ड्रैप्ड का मतलब क्या होता है? ड्रैप्ड का मतलब होता है ढक देना, और ढकने को बोलते हैं हम कवर्ड। क्या बोलते हैं जी? कवर्ड। और उसके बाद लास्ट में आता है प्रिडिकेट।
प्रिडिकेट का मतलब क्या होता है? प्रिडिकेट का मतलब होता है भविष्यवाणी कर देना और फॉर टोल्ड पहले से बोल देना। तो इस तरीके से आपने ये Matching word भी कर लिया हुआ है। और लास्ट का देखते हैं Matching word, वो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि समझ लीजिए, कर लीजिए, फिर इसके बाद देखिएगा एग्जाम आपका आपके मुट्ठी में होगा। मैच द फॉलोइंग देख करके तो आपका बिल्कुल ओवर जॉयड हो जाएगा मन। हाँ जी, हे आया है। कुछ बच्चों के माइंड में ना हे भरा होता है जी। हे का मतलब क्या होता है? हे का मतलब होता है ड्राइड ग्रास। और जी ड्राइड ग्रास का मतलब क्या होता है? ड्राइड ग्रास का मतलब होता है कि सूखी घास, भूसा। और भूसा क्या होता है जी? वही होता है जो गाय और भैंस खाती है। आगे आता है कास्ट। और कास्ट का मतलब क्या होता है? कास्ट का मतलब होता है ढाल देना। और मिस्त्री जो होते हैं आपके घर के आगे मोल्डिंग बनाते हैं, उसको बोलते हैं मोल्डेड। तो उसको क्या करते हैं, वो ढाल देते हैं जी, कास्ट कर देते हैं। इस प्रकार कास्ट आपने पढ़ा होगा अ Village Song, जो The Village Song है आपकी उस पोयम में, उसमें कास्ट आता है जी। अपसेट आया है, कुछ बच्चे अपसेट हो जाते हैं थोड़ी-थोड़ी बातों पे जी, वरीड कर देते हैं। और वरीड करने से उन बच्चों के अंदर अपसेटपन थोड़ा सा तो वरीड हो ही जाता है। आगे हुआ है स्केल्स। सेकल्स का मतलब क्या होता है जी? बॉन्डेज। हाँ जी, एक ही तो बचा हुआ है। बॉन्डेज का मतलब होता है बंधन, सेकल्स का मतलब ही होता है बंधन। तो इस तरीके से आपने मैक्सिमम Matching word कर रखे हैं और सारे के सारे आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो सबसे पहला काम है कि आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, क्योंकि ये स्क्रीनशॉट आप ले लेंगे ना तो आपके लिए ये पहली तो बात ये है कि सारे स्क्रीनशॉट जो भी ले रहे हैं आप उन्हें प्रिजर्व रखिएगा। प्रिजर्व रखेंगे तभी आपके लिए वो बेहद काम आने वाले हैं। तो अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको कहीं कोई प्रॉब्लम हुई है तो भी आप हमसे डिस्कस कर सकते हैं। तो आज की क्लास के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल।